तो भई मेरी तरह कौन कौन excited है शूपर डूपर कल के smackdown के एपिसोड के लिए एपिसोड के लिए आज की स्वीड़े के इंदर हम लोग डॉल डबली के कल के smackdown के एपिसोड के बार में डिसक्स करेंगे जो कि SmackDown का पहला शो होगा Elimination Chamber पेपर व्यू के बाद Elimination Chamber में काफी सारी उथल पुथल लो इस जारोर के परफॉर्मस काफी बहतरी नाई एज ने चैलेंज की है रोमर रेंज को केविन ओन्स का के क्या होगा इन सभी चीज़ों के बारे में हम लग डिसकस करेंगी क्या चीज़े हमें कलके SmackDown के श्मागड़न के श्मागड़न के अधर दिखाए देंगी So without wasting any time let's begin this video तो देखो अभी फिलाल WWE ने एक भी सिंगल मैच एक भी प्रोमो सेगमेट या फिर कुछ भी भाई एक से कह सकते ना समुंदर में से एक भून भर भी चीज डवल डवली ने फिलाल अनौंस की नहीं है लेकिन यहाँ पर WWE ने प्रोमो वीडियो अपने लॉंच किया था जो कि उन्होंने advertisement के दौरान अपने Sony 10-3 या फिर Sony 10-1 पर देखी लिया होगा इस प्रोमो वीडियो को देखने के बाद स्रिफ हमें इतना पता लगता है कि कल शो के उपर Edge होंगे और रोमा रेंज होने वाले हैं और यह दो वह चीज़ हैं जिसके कारण मैं excited हों कल के शो के लिए क्योंकि डवडबली ने बात अनौस की कि देखना यह होगा कि ट्राइबल चीफ का क्या response होता है जब लटी मेट ऑपर चुनिस्ट ऑपर चुनिस्ट ऑपर चुनिस्ट ऑपर चुनिस्ट ने चालेंज कर दिये रोम अरेंज को रेसल मेनिया 37 के लिए तो मैं भी एकल शो की ओपनिंग जो होगी वो रोम अरेंज के साथ ही होगी रोम रिंग के अंदर आएंगे वो काल आउट कहते न करेंगे एच को कि भाई तो ने मेरे पर हमला कैसे किया जल्दी आधर रिंग के अंदर हमें फिर रोम वगरे इतनी जल्दी नहीं होने वाला क्योंकि रेसल मेने को भाई भी फिलाल बहुत जादा टाइम है तो में भी यहां पर रोम रेंज का फासलेंग का जो चैलेंजर है वह में इंटरॉप उन्हें करता हूँ नजर आ सकता है और में भी रोम रेंज पर हमला करता हूँ करते हूँ नजर आए तो हमें जो एज्छ की हमला नजर आए और मेंबी इवेंट के लिए एमेंज वरे往ता हूँ होता हूँ नजरा है लेकिन यहाँ पर जो मेरी प्रेडिक्शन रहेंगे शो के लिए वो यह कि कल से थ्रॉलिंस आएंगे रिंके बीच बीच और वो कहेंगे कि भाई मैंने जो फिलार कम्प्लेइन वगएरा की थी पूरे जो डिवल डबली ऑफेशल संसे जारों के खिलाफ मैनेजमेंट का यह कह करता है इससे जादा चीज से थ्रॉलिंस के साथ कल शो पर होने नहीं वाली बिगी आपॉलो क्रूस के बात नहीं तो इनका फ्यूट भी कंटिन्यू रहेगा हो सकता है आपॉलो क्रूस रिंग में आए वो कहें कि भाई ओनों ने इंटर कॉंटिनेंटल चैंपिन को पूरे यह भी हमें स्माइक डून की टैंक टिम चैंपिशिए पिच्चर के अंदर एंटर होते हुए नजर आएंगे और कल शो के अपर या फिर ऐसा हो सकता है ओटी सिंचाट गेबल हमें एक नौन टाइटल मैंच में जिगलर रोबर टूट का फेस करते हुए नजर आए या फिर और टैक्टिम एक्षिन के अंदर हमें यह दोनों सुपरस्टार कल स्माइक डून के शो में दिखाए दे सकते हैं शाषर बैंक से बयांक का बलेर की बात रही तो यहां पर फिर रेजिनल आते हुए नजर आएंगे मैं इतना गंदा की बोल गया रेजिनल आते हुए नजर से चल रही है वह हमें आगी कंटिन्यू होते हुए नजर आएंगी कारमेला आएंगी कारमेला में भी शाषर बैंक से सिंगल मैच में फेस कर रहे हैं या फेस करते हुए एक इंटर जेंडर मैच के अंदर और इससे जादा आए तिंक शो के ओपर कलकुछ होने ही नहीं वाल अगर आपको यह वाली वीडियो पसंद आए तो आप लोग नीचे वीडियो का आपको लाइक कर सकते हैं आप लोग चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो और नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर दो ताकि आगी आपको हमारे चैनल पर कुछ ऐसी इंट्रेसिंग कमाल की और